नमस्कार दोस्तो अभी अभी की बड़ी खबर बड़ी जानकारी आपको दे दू कि नेतन्याहू की मुश्किलों को और जादा बढ़ाने का काम यमन की तरफ से कर दिया गया है जी हाँ दोस्तो यमन ने अमारिका के सबसे बड़े एरक्राफ्ट को उड़ा दिया है इसकी जानकारी खुद यमन की तरफ से दी गई है अमारिका ने भी इसकी पुश्टी कर डाली है कि यमन के लड़ाकों ने अमारिका का एरक्राफ्ट नश्ट कर दिया है नेतन्याहू इस वक्त पूरी तरीके से चौतरफा नहीं दोस्तो बलकि साथ मोर्चे पर जो है वो घिरते हुए नजर आ रहे है साथ मुलकों ने नेतन्याहू के नाख में दम कर रखा है इरान, इराक, सीरिया और तो और हिजबुल्ला, हमास और साथ में दोस्तो लेबनान ने भी पूरा सपोर्ट पूरा जो है अपना पावर यमन को हिजबुल्ला को इन तमाम लोगों को देते हुए नजर आए हैं अब आप समझे कि हिजबुल्ला ने तो पहले ही नेतन्याहू की जो है पूरी तरीके से होश उड़ा रखी है कल की एक रिपोर्ट में पढ़ रही थी दोस्तो उस रिपोर्ट में कहा जो आ रहा था कि हिजबुल्ला ने फिर से नेतन्याहू के घर को निशाना बनाया नतन्याहू के घर को फिर से उसने निशाना बना कर अटाक किया है जिसमें नतन्याहू और अपने पूरे परिवार को वो लेकर कही किसी बंकर में चुपे हुए हैं शादी तक बेटे की कैintसिल हो गई है दोस्तो इसी नमबर की महीने में नेतनियाहू के बेटे की शादी होने वाली थी उस शादी को भी नेतनियाहू ने कैंसिल कर दिया है क्योंकि हिजबुला हर तरफ से रॉकेट्स, ड्रोन, मिसाइल्स जो है बरसाता वा नज़र आ रहा है लेकिन यवन ने भी अमारिका से सीधा टक कर ले लिया है अमारिका के एरक्राफ्ट को उड़ाने की खबर इस वक्त निकल कर सामने आ रही है तमाम वो बड़ी जानकारी आपको दे दू इस वक्त किधर से और कहां से निकल कर सामने आ रही है देखे स्प्रिंचर फामली की तरफ से वीडियो शेर करते वे जानकारी साजा की गई है कि इस्राइल फोर्सेस फायर फ्लेर्स इंटू दे स्काई नेर दा लबनान इस्राइली बॉजर जी हां इस्राइल के अंदर जो है कैसे जो है सिर्फ और सिर्फ जो है दिखाई क्या रहा है तो आग रॉकेट्स यहीं सब कुछ दिखाई दे रहा है इस वक्त इश्राइल में हर तरफ रॉकेट्स धूआं और चिंगारियों के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा है कहा जा रहा है कि लेबनान में इसवायली सीमा के पास आसमान में इस्वाइली सेना की आग की लप्टे जो है वो देखने सुनने को मिली है हर तरफ बस धुआ धुआ नजर आ रहा है लबनान टाइम्स के हबाले से खबर आ रहा है कि इरान ने रिलीस किया है फुटेज एरक्राफ्ट का जो अमारिका का था जिसको यमन की तरफ से हिट किय गया है और उसको नश्ट कर दिया गया है तो इरान ने इस वीडियो को शेर करते वे जानकारी साचा की है वहीं कहा जा रहा है लबनान टाइम्स की तरफ से एक और तस्वीर वीडियो शेर करते वे कि ऑपरेशन जो इरान की तरफ से दिया गया है प्रामिस थ्री का वो के हवाले से जो है इरान के राजनाइक से जो है एलॉन मस्क मिलते वे नजर आ रहे थे लेकिन अब ये युद्ध हाला की पूरी तरीके से और जादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है शेहरों का हाल देख सकते हैं तलबीब से लेकर तमाम शेहर पर इस वक्त इस्राइल के खत् कानिक है उसको फलाग जो लेकर टहल रहते हैं उसको उतारगो की बात कर रहे हैं उनको वार्णिंग दे रहे हैं कि आप यहांपर लेकर इस्रायल का नहीं टहल सकते हैं आगे ले Defense टाइम्स ने और तस्वीरे शेर की है कि हमास ने किस तरीके से जो है इस्राइल के मिलिटरी वेकिल्स को बैत लिया में नश्ट करते वे नजर आएं जिसकी वीडियो भी मैं आपको नहीं दिखा सकती हूँ कि ऐसी तस्वीर है कॉपी राइट का इशू है दोस्तो लेकिन यहां लगातार जो है इस्राइल के मुश्किल जो है वो बढ़ती वी तो यह हाल इस वक्त रश्या की तरफ से भी निकल कर सामने आ रहा है साथ में आपको नौर्थ कोरिया के बारे में भी बताया था कि उसने सुसाइडर जो है वो बनाने की अनुमती अपने देश के लोगों को दे दी है तो आप सोचिए कि क्या और किस हाल में जो है इस्राइ कि रही है वो काम्याबी में तब्दील हो रही है आगे इरान को लेकर बार-बार खबर आ रही है कि इरान भी बहुत जल्द इस्राइल पर आटक करने वाला है दोस्तो इस पूर रिपोर्च को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या प्रतिकिया हैं में कॉमेंट करके जरू सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भोले धन्यवाद दोस्तों